इंदार में भवरकुआ थानक शेत्र के ट्रांस्पोर्ट नगर में निगम द्वारा रिमूवल कारवाई की गए जिसमें 70 से असी दुकानों पर इहा कारवाई की गए दुकान व्यापारियों ने सड़क पर अतिक्रमन कर रखा था जिसके वज़ा से सड़क पर वहाँ निकलने की जगह नहीं थी इसलिए निगम ने आज इहा कारवाई की मोरकार सी गाउं में गुजरने के बाद नाराज हुए करमशारी मामला जला मुख्याले के ओर्चा थाने का है जहां दलिद दुले और उसके साथ आई बारात के साथ कुछ दबंगों ने सिर्फ इसलिए मारपिट कर दी क्योंकि दलिद गाउं में मोरकार सी नहीं गुम सकता घटना जले के देरी गाउं ओर्चा थाने की है जहां बसंता बसोर की लड़की की शादी महराजपुर निवासी प्रकाश के साथ हुए थी बीती रात प्रकाश बारात लेकर देरी गाउं आया हुआ था बारात धूमधाम के साथ दुलहन के घर तक जाने वाली ही थी कि गाउं के कुछ दबंगों ने दुलहे और बारातियों पर जबकर मारपीट कर दी मारपीट में कई बाराती गंभेर रुप से घायल हो गए घटना का पता लगते ही लोगों ने पुलिस को सूचना कर दी सूचना मिलते हैं पुलिस मौके पर पहुँच गई और कुछ देर बाद पुलिस इस्तिती को काबू करने में सफ़र रही तब तक दबंग कई बारातियों को कम भेर रुप से घायल कर चुके थे घायलों को हंड्रे डायल की मदद से पुलिस ने हॉस्पिटल पहुचा दिया वहें लड़की पक्ष के लोग इस घटना के बाद बेहट डरे हुए थे उन्हें कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि अचानक यह सब क्या हो गया और अब शादी कैसे होगी माहुल को देखते हुए ओर्षा टियाई रामेश्वर दयाल सुभा तक लड़की के घर रुके और पुलिस अभिरक्षा में लड़की का विभा संपन कराया यहां से बञाद भॏँँ होगा दिया हमने कूई बात नहीं समझ आते हुँ जाते हैं इसकी बारत नहीं आ पहर नहीं घुम पाईगी गउँ में दूसरी और इस घटना को लेकर Additional SP BKS परिहार का कहना है कि मामली में कई लोगों पर STSC Act के तहट मामला दर्स कर लिया गया है और एक आरूपी को हिरासत में लिया गया है और जल्द ही अन्यारूपियों को किरफ़ता कर लिया जाएगा Bureau Report दबंग News